प्रिय किसान दोस्तों नमस्कार, मैं आपका किसान साथी प्रेम किशोर दुबे अपने चैनल पर आपका स्वागत करता हूं। मित्रों, इस समय dhan ki ropai एकदम शुरू हो गई। मैं आज की वीडियो में सिर्फ आपको ये बताना चाहता हूं कि dhan ki ropai करते समय हम कितनी मात्रा में खाद का प्रयोग करें और कौन कौन सी खाद का। किसान भाइयों, हम लोगों की पूरी खेती अभी तक केमिकल फर्टिलाइज़र पर निर्भर है। जब से ये प्रचार प्रसार हो गया है कि हम खाद से सब ये सब पैदा कर लेते हैं, तब से हम लोगों ने जो खाद का तरीका था, हम लोगों का ऑर्गेनिक डालने का, गोबर की खाद डालने का, तनई और ढेंडा की खाद को तैयार करने का, वो हम लोगों से लगभग लगभग दूर हो गया है, छूट गया है। हम उस पर ध्यान नहीं दे रहे थे। हमको सबसे आसान सा तरीका बता दिया गया था, बाजार से खाद लाइए और इसको डाल देने से ये हो जाएगा। हम उसी आदत के वशीभूत हो गए और हम उसी के करते चले आ गए। लेकिन अब हम जागरूक हो रहे हैं, अब हम उसमें सुधार ला रहे हैं। तो हम आज आपको ये बताएंगे कि खाद की मात्रा कितनी डालें और कब कब किस स्टेज पर डालें। किसान भाइयों, dhan ki ropai इस समय हो रही है। इसकी पहली स्टेज में है कि हम रोपाई के समय कौन सी खाद डालें और कितनी मात्रा में डालें। आज का टॉपिक इतनी बात पर निर्भर है। भाइयों, इस रोपाई के दौरान सबसे पहली जरूरत की खाद है फास्फोरस, जिसे हम DAP के नाम से जानते हैं। डाई अमोनियम फास्फेट इसका फुल फॉर्म है। इसकी बहुत सारी कंपनियां बना रही हैं, IPL, Navratna, IFFCO, market की बहुत सारी DAP बनाने वाली कंपनियां हैं, जिससे हमारी यूपी में इलाहाबाद मंडल में इफ्को का प्लांट फूलपुर में है और इस एरिया में इफ्को सबसे ज़्यादा ब्रांडेड है। आपको मिले तो आप भी डालें, नहीं मिले तो किसी भी कंपनी का DAP लेके डालें। सबसे ज़रूरी बात यह है जानना, अभी रोपाई के दौरान सबसे ज़रूरी है केवल DAP, और अभी इसमें किसी तुरंत किसी भी खाद की कोई आवश्यकता मेरी राय में नहीं पड़ती है। आपको राय अलग हो सकती है, अगर आप कुछ अच्छा हो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। आप इस समय रोपाई के दौरान DAP खाद कम से कम दो किलो प्रति बिस्वा, मतलब कि 50 किलो कम से कम एक एकड़ में ज़रूर डाल दीजिए। इसको आप सूखे खेत में बुआई कर रहे हैं तो पहले छींट के जुताई कर दीजिए। अगर गीले खेत में आप पलेवा करके कीचड़ में बना करके और रोपाई करने जा रहे हैं तो आप जुताई के समय इसको आप डाल दीजिए। ये है इसका तरीका और ये है इसकी मात्रा। इसके अलावा आपको खाद अभी तुरंत कुछ भी नहीं डालनी है। जिन किसान भाइयों को DAP नहीं मिल पा रही है उसका सब्स्टिट्यूट है सिंगल सुपर फॉस्फेट ले लें और वो चार किलो प्रति बिस्वा के एवरेज रेट से लें। और एक बात का ध्यान रखिए उसमें यूरिया खाद जरूर, और कुछ ना मिलाए तो यूरिया जरूर, हो सके थोड़ी पोटास भी मिला, लेकिन सिंगल सुपर फास्फेट यूज कर रहे हैं तभी मिलाएं, नहीं तो अन्यथा आपको खर्च करने की आवश्यकता नहीं है। अगर DAP मिल जाए और उस समय इसको डाल रहे हैं तो यूरिया की कोई आवश्यकता नहीं है। अक्सर होता है कि जब हमारी रोपाई एक तरफ से चारों तरफ से होना शुरू हो जाती है तो हमें जल्दी से खाद उपलब्ध नहीं हो पाती और कुछ हमारे विक्रेता भाई उसको साट कर देते हैं, छुपाते हैं ब्लैक करने की लालच के चक्कर में, साट क्रिएट करेंगे तो हम ब्लैक में बेचेंगे, ये भी हमारा फंडा लोग अपनाते हैं। तो आपको जैसा भी हो जाए, जो आपको उपलब्ध हो जाए उसी अनुसार इसका निर्णय लीजिएगा। आज की इस वीडियो में एक और आपको मैं सुझाव देना चाहता हूँ। यदि आप मेरी एक सुझाव, जिसका हालांकि मैं इसका एक सेपरेट वीडियो आपको दूंगा और ट्रायल और प्रैक्टिकल के साथ दूंगा नेक्स्ट अगला वीडियो, लेकिन अगर हम हमारी राय के अनुसार आप चाहेंगे तो यही DAP जो आप एक एकड़ में एक कट्टा मतलब पचास किलो की बैग बनी होती है और पूरा का पूरा डाल रहे हैं, यदि आप चाहें तो इसमें सौ एम एल एग्री बयासी जो वेस्टिज कंपनी का एक प्रोडक्ट है, जो उसको इसमें मिला दे तो ये खाद जो एक एकड़ में पचास किलो डाल रहे हैं, यही आप पच्चीस से तीस किलो भी डालेंगे तो भी आपकी उतनी ही फंक्शन आएगा, उतनी ही क्रिया आएगी, उतना ही परिणाम आपको मिलेगा। आप इस चीज़ को की बार ज़रूर ट्राई करें, आपके लिए बेस्ट। किसान भाइयों, यदि आपको DAP नहीं मिली, सिंगल सुपर फास्फेट भी नहीं, एक सब्स्टिट्यूट और भी है आपके पास एनपीके, एनपीके इसको ले लीजिए और इसको कम से कम तीन किलो जरूर डालिए, हो सके तो चार डाल दीजिए प्रति विश्व के रेट। यही इतनी खाद आपको अभी रोपाई के समय मात्र डालना है, इसके अलावा इससे ज़्यादा नहीं डालनी है। और एक बात का ध्यान रखिएगा कि खाद डालने के बाद जो आप कीचड़ वाला खेत है उसका जो भरा हुआ पानी है वो पानी आपका कहीं दूसरी जगह निकलने ना पाए। मेड़ों की इतना बढ़िया प्रबंधन रखिएगा कि खाद के उपरांत आपका पानी खेत का जो है वो उसमें से निकलने ना आए। कोशिश करिए, बाकी ओवर एक्सेस हो जाएगा तो, तो निकलने ही निकला है, लेकिन जहाँ तक हो सके ना निकले। और बस इतने ही खाद का आज की ज़रूरत है फर्स्ट रोपाई में। इसके बाद और आज की इसकी ज़रूरत दूसरी खादों की कोई आवश्यकता नहीं है। आज के वीडियो में सिर्फ इतनी सी बात। तनिक भी आपको अच्छा लगा हो तो इसको शेयर करिएगा, यूज़ करिएगा, लोगों ने वो बताइएगा। और मेरे नए मित्र, मैं आपका स्वागत करता हूं, सब्सक्राइब कर लें। मैं आपको अपने अनुभव का जो वीडियो है हर टॉपिक पर वीडियो आपको मिलता रहेगा। धन्यवाद।